Ram Mandir मामले पर सुप्रीम कोर्ट ने भले ही अपना फैसला सुना दिया हो, लेकिन ये फैसला अंतिम है या नहीं, देश की सर्वोच्च अदालत इस पर कल निर्णय लेगी। कोर्ट के 9 नवंबर वाले फैसले के खिलाफ दायर पुनर्विचार याचिकाओं पर कल कोर्ट में सुनवाई होगी कि कोर्ट अपने ही फैसले पर दोबारा से विचार करेगा या नहीं। 9 नवंबर को जब से Ram Mandir मामले पर सुप्रीम कोर्ट का फैसला आया है, मुस्लिम पक्ष से नाराजगी के सुर सुनाई दे रहे हैं। All India Muslim Personal Law Board से लेकर जमीयत उलेमा तक कई लोग कोर्ट के फैसले पर सवाल उठा चुके हैं। न सिर्फ सवाल उठाए हैं, बल्कि कोर्ट में पुनर्विचार याचिकाएं भी दायर की गई हैं, जिस पर अब सुप्रीम कोर्ट की पांच जजों की पीठ बैठेगी और अपने फैसले पर दोबारा से विचार करना है या नहीं, इस पर विचार किया जाएगा। दरअसल 9 नवंबर को सुप्रीम कोर्ट ने Ram Mandir मामले पर फैसला सुनाते हुए कहा था कि जमीन रामलला को दी जाती है, क्योंकि मुस्लिम पक्ष अपनी दलीलों से ये साबित नहीं कर पाया कि उक्त जमीन पर उसका मालिकाना हक है। हालांकि कोर्ट ने मुस्लिम पक्ष को पांच एकड़ जमीन देने का आदेश दिया था, लेकिन All India Muslim Personal Law Board समेत मुस्लिम पक्ष के कई लोग कोर्ट के फैसले से असहमत दिखे, जिसे लेकर सुप्रीम कोर्ट में मुस्लिम पक्ष की ओर से आठ पुनर्विचार याचिकाएं दायर की गई हैं। इन याचिकाओं में कहा गया है कि पांच सदस्यीय संविधान पीठ के फैसले में कई गलतियां हैं और कई विरोधाभास हैं, लिहाजा उस फैसले पर पुनर्विचार करने की जरूरत है। वहीं हिंदू पक्ष की तरफ से भी मुस्लिम पक्ष को पांच एकड़ जमीन देने के फैसले पर सवाल उठाए गए हैं, जिसे लेकर अब पांच जजों की बेंच कल इस बात पर विचार करेगी कि 9 नवंबर के फैसले को अंतिम रखना है या नहीं। db live की रिपोर्ट।